हेलो फ्रेंड्स आप सब कर स्वागत है आपके अपने यूट्व चैनल फामा एंसी क्यों में तो देखिए आज की वीडियो में एक जो है क्वेशन पेपर है और यह जो है जो एंपी का जो ड्रग इंस्पेक्टर का एक्जाइम हुआ था अभी लेटेस्ट फुटीन थो प्रवाइड कराया है तो कुछ देखिए अभी जो आपके डिफरेंट डिफरेंट ड्रग इंस्पेक्टर के एक्जाइम होने हैं जिसे उडिसा में तो एक्जाम की डेट आ भी गई है और डिफरेंट डिफरेंट विकेंसी आयों है तो उनके लिए यह जो है आपके लिए क अब लोगों को मिल सकें क्वेशिए विच फॉलिंग डिस नोट डिसाइड दा फ्लो प्रोपर्टी ओफ पाउडर्स तो देखिए अंगल ओफ रिपोस सॉल्यूबिलिटी होजनर रेशो कार इंडेक्स तो फ्लोपर्टी के लिए आप लोग एंगल ओफ रिपोस पड़ते ह है होजनर रेशो भी होता है कार इंडेक्स वहता है लेकिन सॉल्यूबिलिटी का इस से कोई रिलेशन नहीं है तो आपका अंसर जो है ऑप्षिन भी सॉल्यूबिलिटी होजेगा ऑकि क्वेशिन आपका निक्स्ट है विच फॉलिंग डिस नॉट अफेक्ट दा माइक्रो ब पर्टी ओकें नेक्स्ट है विच पूछा है नी परिया संतुल्य। नॉट के एंडे वे गशन के लिखा लिलेशन सुल्य। ऐसम को चोई होगा सिर्फनली आपकी होता है अ प्लसंटा को करती है कमेंट बुक्स में बताइएगा तो यह इम्मिनोग्लोबिलिन के बारे में लिखा हुआ है कि फास्ट एंटीबोडी डाट इंटरेक्ट विद न्यू बैक्टिया दा अंटर दा बोडी और यह क्या इनिशेट करती है प्राइमरी इम्मीन रिस्पोंस के सब्लस्ट भल होती है एग्म और यह हाइस्ट वेल्ट वाली मिनोग्लोबिलीन है और लाइब सेन जो होता है इसका वह फाइफ देस होता है और मेकफ तो तैन परसंट उफ दा एंटिबोड ब्लाज्म के नेक्स्त है विच उफ दा फोलेंगी ती पी आइसोफोर्म बायो ट infinity 4-5讲 है which a value map युदिस टाइटाबेस फीर्स्ट हैं इंवर्मेशन इक मनेंटा प्रामरी डारिः शकिंड्री डारिक्त शर्वल्मेशन ओस zweiten उप तो यह डाटा बस उपस्ट हैंड इंचों ए ठामरी डाटी के प्रामरी डारी डारी डार को टार कीप्राय। तो यह प्राइमरी डाटा होता है इसमें आपका सर्वेज, उब्जर्वेशन, एक्सपेरिमेंट्स, क्वेशनेर्स, पर्सनल इंटर्व्यू से सब प्राइमरी डाटा में आजेगा नेक्स्ट है कोजटीव एजेंट पूचा सिफलिस का देखें बहुत बार मैं आपसे कहते हूँ सिफलिस का बहुत ज्यादा एक्जाम में पूछा हुआ है है ना मैं आपको हमेशा याद करना बताते हैं सिफलिस जो है स्टेडीज में आती है सेक्सुली ट्रांस्मीटिड डिजीज में आता है और इसका जो कोस्टीव ओगनिसम है हम स्टीपी से याद करते हैं कौन सा सिफलिस का कोस्टीव ओगनिसम याद करते हैं हम ट्रिपनिमा पैलीडियम है ना तो देखिए कौन से option में दिया है आपको option D में दिया है यह ट्रिपरी में पैलीडियम हो जेगा नेक्स्ट है rate at which light enter through objective phase contrast microscopy is options देखर जे constant inversely proportional to the reflective index directly proportional to the reflective index or exponentially related to the reflective index तो यह हो जेगा आपका answer इसका option भी inversely proportional तो देखर लिए रिफ्रेक्टिव इंडाइस नेक्स्ट है वट इस दा करेक्ट सीक्वेंस ओफ स्टैप्स इन वोल्ड इन रबल ड्राग प्रडक्शन तो करेक्ट सीक्वेंस ओफ स्टैप्स आपने बताना है यह options देख लिए आप लोग तो सबसे पहले क्या होता है मेरे नेक्स्ट है एंजाइम एक्टिविटी इन बाइलोजिकल सिस्टम में बी अफेक्टेड बाइद फॉलोइंग देखे नागटिव मोडिफायर्स चेंज इन अंजाइमेटी कंसेंट्रेशन ओल अफ गिवन ऑप्शन जो है एफेक्ट करेंगे तो आप कांसर ऑप्शन सी हो सब्सक्राइब करते हैं इन में से एक फेक्टर को छोड़के सभी पर डिपैंड करेंगे एक सब्सक्राइब पूछा है तो बताइए रिफ्रेक्टिव इंडेक्स ओफ मीडियम वेवलेंड डामेटर अपर चला है फोकल लैंथ अब्जेक्टिव लैंस तो यह आंसर हो जग सब्सक्राइब करेंड करते हैं बताइए ओल अप्शन दिया एक तो अप्शन में बागी कंसेंट्रेशन अव सब्सक्राइब फिया चुटेबल फोड़ केमिकल टाइम ऑफ एक्शन तो आपका अंसर हो जगा सारे के सारे ओप्शन हैं जो अलफ गिवन ऑप्शन नेक्स्ट कartenie चैनल हो lui. आपका सब्सक्राइब उल्राघ के 40 वोह वियुआ आपकाल आथा ही यहां ऑप्शन जो आपकाkiego मान चैनल हनल इब होटा छेम केल पर cismoid bone are bone, bone जो होती है, tendons में embedded होती है, these are small round bones, are commonly found in the tendons of hand, knees and feet, okay, cismoid bone function to protect tendons from stress and wear से protect करती है, patella जो है commonly refer to as kneecap, ये example होता है cismoid bone का, next है which of the following is often the site of first pass effect, mouth, liver, heart या intestine, बिल्कुँ simple है, option B आपका हो जगा, कलीवर next which of the following is determined in saponification value saponification value में क्या determine करते हैं chloride KOH, potassium hydroxide NaCl sodium chloride oxygen तो यह option b हो जेगा KOH है na option b हो जेगा potassium hydroxide saponification value यह saponification no.tam क्या represent करते है number of milligram of potassium hydroxide KOHина sodium hydroxide NaOH required to saponify 1 gram of fat in the condition specified okay next fill in the blank with the correct option तो आपको यह fill in the blank में बताना है कौन सा option आएगा देखे जीटा potential determination is a significant characterization technique of nanocrystals employed for understanding the dash stability of nanosuspension देखे इन और गैनिक physical chemical या और गैनिक तो यह physical stability हो जेगा option B नेक्स्ट है what is the role of sodium metabisulfite in parental formulation में sodium metabisulfite का क्या role होता है है तो यह बताना है देखे यूजर्स co-solvent यूजर्स चिलेटर emulsifying agent यह antioxidant तो मेरे साबसे भी सभी को पता है कि antioxidant होता है यह option D right हो जेगा next which of the following joint is not an anti-motility drug देखे एंटी मोटिलेटर ड्रग में तो आपका लोपिरा माइड आता है ना लोपिरा माइड देखे options देखे लोपिरा माइड दिया है आपको इसमें कोडीन भी आता है डाइफिन ओक्सीलेट भी आता है लेकिन इस अब नहीं आता जो आपका option B बिलकुल right हो जाएगा ओके यह पिसमें पर यह classification से question है next है PC form bone is found which of the following joint तो PC form bone bone जो है कौन से joint में present wrist joint shoulder joint sternoclavicular ankle joint तो यह आपका रिस्ट joint में PC form जो बॉन है यह present होता है okay PC form bone is a small nobly sis moide bone होती है that is found the wrist wrist में present होती है नेक्स्ट है which of the following does not increase डिजॉक्सिन की टॉक्सिटी को इनमें से कौन सा इंक्रीज नहीं करता देखे रिनल एंपेरमेंट है हाइपर कल्सीमिया, हाइपर मेगनीसीमिया या हाइपर कैलीमिया तो आपका अंसर जगों ऑप्शन डी हाइपर कैलीमिया से जो है टॉक्सिटी इंक्रीज नहीं होती हो के हाइपर कैलीमिया से होती है नेक्स्ट क्वेशन है which drug is used for treatment of sickled cell anemia के लिए कौन सी ड्रग यूज करेंगे प्यकलेट एक्सल कार्बो प्लेटिन सीजपलेटिन हाइपर यूज यूरिया आंसर इस नेक्स्ट क्वेशन जिसका आप लोग कमेंट बोक्स में देंगे आपके लिए प्वेशन है तो आपको इस कांसर कमेंट बॉक्स में इतना ही अगर आपको अच्छी लेगे से लाइक करने शेक करने चैनल पे नहीं है तो मेरे आप लोगों को से रिक्वेस्ट एक चैनल को प्ली सब्सक्राइब जूरू करना ओके थैंक यू